एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में करिश्मा नाम की लड़की रहा करती थी। करिश्मा एक बहुत ही गरीब लड़की थी। करिश्मा के परिवार में कोई भी नहीं रहता था। करिश्मा सिर्फ अकेले ही रहा करती थी। कुछ साल पहले ही उसके माता पिता का मृत्यु हो चुका था। तब से करिश्मा लोगों के कपड़े सिलकर अपना खर्चा चलाती थी। उसके पास पैसे ना होने की वजह से वो एक किराए के घर में रहा करती थी। अब करिश्मा के पास बहुत कम लोग कपड़ा सिलवाने के लिए आया करते थे, क्योंकि पास में रहने वाला हरिया वो भी कपड़ा सिलने का दुकान खोल दिया था, जिससे सभी लोग उसके पास ही कपड़ा सिलवाने के लिए जाया करते थे। अब इधर करिश्मा के पास अपना खर्चा चलाने के लिए भी पैसा नहीं हो पा रहा था, जिससे धीरे धीरे उसके घर का सारा राशन खत्म हो जाता है। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? अब तो मेरे पास खाने के लिए भी खाना नहीं बचे हैं। क्या अब मुझे भूखा ही रहना पड़ेगा? उदास होकर करिश्मा ये सब सोच ही रही थी कि उसके पास कुछ लोग कपड़ा सिलवाने के लिए आती हैं। सुनो करिश्मा, तुम मेरी बेटी के लिए एक सुंदर सा फ्रॉक सिल देना। इसमें मैं भी कुछ अपना कपड़ा सिलने के लिए दे रही हूँ, तुम उसे अच्छे से सिल देना, क्योंकि ये सब कपड़ा बहुत महंगा है। सुनो करिश्मा, मैं भी तुम्हें बहुत महंगा कपड़ा दे रही हूँ, ध्यान रहे कपड़ा खराब नहीं होना चाहिए, वरना मैं एक भी पैसे नहीं दूंगी। ठीक है ठीक है आंटी, आप लोग चिंता मत करिए, मैं आप लोगों का कपड़ा बहुत अच्छे से सिलूंगी। सभी लोगों के चले जाने के बाद करिश्मा कपड़ा सिलना शुरू कर देती है। रात होने पर करिश्मा कपड़ा सिलने के बाद सोने के लिए चली जाती है। उस दिन रात को अचानक करिश्मा की दुकान में आग लग जाती है, जिससे करिश्मा के सारे कपड़े जल जाते हैं। फिर अगले दिन सुबह होने पर जैसे ही करिश्मा अपने जले हुए कपड़े देखती है तो करिश्मा बहुत ही उदास हो जाती है। हे भगवान, अचानक से मेरे सारे कपड़े कैसे जल गए? अब मैं क्या करूं? जिनके कपड़े थे मैं उन्हें वापस कैसे करूंगी? मेरे पास तो एक भी पैसे ही नहीं है कि मैं उन्हें कपड़ा खरीदकर उनका कपड़ा फिर से वापस कर सकूं। फिर दो दिन के बाद जिन औरतों ने अपना अपना कपड़ा दिया था, वे सभी लोग अपना कपड़ा लेने के लिए आती हैं। करिश्मा, तुमने दो दिन कहा था, मैं दो दिन के बाद आ गई हूँ, अब तुम मेरा कपड़ा वापस कर दो। हाँ करिश्मा, दो दिन हो गया है, तुम मेरा भी कपड़ा वापस कर दो। आंटी जी, आप लोग मुझे माफ कर दीजिए, मैं आप लोगों का कपड़ा वापस नहीं कर सकती हूँ। क्यों करिश्मा, दो दिन के बाद कही थी, हम लोग तो दो दिन के बाद ही आए हैं, तुम आखिर हम लोगों का कपड़ा वापस क्यों नहीं कर सकती हो? तुमसे अच्छा तो हरिया भैया है, जितने दिन में कहते हैं उतने दिन में कपड़ा वापस कर देते हैं। आंटी जी मुझे माफ कर दीजिए, मेरे कपड़ों की दुकान में आग लग गई थी, जिससे आप लोगों के सारे कपड़े जल गए हैं। आप लोग मुझे कुछ दिन का समय दीजिए, जब मेरे पास पैसे हो जाएंगे तो मैं आप लोगों के कपड़े के बजाय आप लोगों को पैसे दे दूंगी। क्या तुमने मेरा कपड़ा जला दिया? मेरा इतना अच्छा लहंगा था, तुमने उसे जला दिया। ध्यान रहे वो मेरा आठ हजार का लहंगा था, तुम मेरे पूरे आठ हजार मुझे वापस कर देना।
ठीक है आंटी, पंद्रह दिनों में मैं आप लोगों के सारे पैसे वापस कर दूंगी। फिर अगले दिन सुबह होने पर मकान मालकिन करिश्मा के पास आती हैं। करिश्मा, अब तुम मेरा पैसा कब दोगी? छह महीने हो गया है, छह महीने में तुमने मेरा पैसा एक भी नहीं दिया है। अब जल्दी से तुम मेरा घर खाली कर दो, तुम्हें यहाँ पर रहने की कोई भी जरूरत नहीं है। आंटी जी, कम से कम आप तो मेरे ऊपर दया कर दीजिए। आप तो मेरे बारे में जानती ही हैं कि मैं कितनी गरीब हूँ। मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं। जब मेरे पास पैसे हो जाएंगे तो मैं आपके सारे पैसे आपको वापस कर दूंगी। क्या मैं तुम्हारे ऊपर दया करूँ? छह महीने से दया कर रही हूँ, तुमने मुझे एक भी पैसा नहीं दिया है। क्या मैं पागल हूँ जो मैं तुम्हें इस घर में और रहने के लिए रखूँ? अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो तुम जाकर अनाथालय में रहो, यहाँ पर रहने की कोशिश भी मत करना। अब जल्दी से मेरे घर से निकल जाओ और मेरा घर खाली कर दो। मकान मालकिन करिश्मा को डांट कर अपने घर से बाहर निकाल देती है, जिससे करिश्मा उदास होकर जंगल की तरफ चल देती है। जंगल में चलते चलते करिश्मा एक जगह पर रुक जाती है और एक पेड़ के नीचे पत्थर पर बैठकर करिश्मा आराम करने लगती है। मेरा किस्मत कितना खराब है, भला ऐसा किसी का किस्मत होता है? काश अगर मैं भी बहुत अमीर होती तो कितना अच्छा होता। मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है, अगर मैं अमीर होती तो मेरे पास कभी भी खाने की कमी नहीं होती। जब करिश्मा उदास होकर अपने भाग्य को कोस रही थी, तभी वहाँ पर एक सुंदर सी परी प्रकट होती है। क्या हुआ लड़की, तुम मेरे जादुई जंगल में हो और तुम ऐसी बातें कर रही हो? बताओ तुम्हें किस चीज की कमी है? परी, आप मेरी कमी पूछ रही हो? मेरे पास तो सब चीज की कमी है। मेरे पास ना तो खाने के लिए खाना है और ना तो रहने के लिए घर है। अब मैं क्या करूं? परी जी, आप मेरी मदद करिए, मैं खाने के लिए कहाँ पर जाऊं और मेरे पास घर भी नहीं है, मैं कहाँ पर रहूं? अच्छा तुम रो मत बेटी, मैं इस जंगल की परी हूँ और साथ ही साथ मैं इस जंगल की रखवाली करती हूँ। इस जंगल में जो कोई भी आता है वो खाली हाथ कभी भी नहीं जाता है। अब तुम चिंता मत करो, तुम्हें किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी। इतना बोलकर परी करिश्मा के हाथों में एक गुलाब प्रकट करती है और परी करिश्मा से बोलती है, करिश्मा ये लो जादुई गुलाब, तुम इस गुलाब को एक अच्छी जगह पर रख देना, फिर देखना क्या होता है। इस जादुई गुलाब से तुम्हारी सारी परेशानी दूर हो जाएगी। करिश्मा, तुम अमीरों की बात कर रही थी ना, अब देखना तुम भी बहुत अमीर हो जाओगी। अच्छा करिश्मा, तुम मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम्हें जिस भी चीज की कमी हो तुम इस जादुई गुलाब से मांग लेना, तुम्हारी सारी परेशानी दूर हो जाएगी। इतना बोलकर परी वहाँ से चली जाती है और करिश्मा जादुई गुलाब को लेकर एक अच्छी जगह पर रख देती है। देखते ही देखते वहाँ पर एक सुंदर विशाल घर प्रकट हो जाता है, जिसे देखकर करिश्मा बहुत ही खुश होती है।
अरे ये तो एक गुलाब का घर है। परी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे ही करिश्मा गुलाब के घर के अंदर जाती है, करिश्मा उसकी सुंदरता को देखकर बहुत ही खुश हो जाती है। उस घर में जरूरत की सारी चीजें मौजूद थी। अपने जीवन में पहली बार इतना सुंदर घर को देखकर करिश्मा बहुत ही खुश होती है। जादुई गुलाब के घर में करिश्मा खुशी खुशी अपना जीवन बिताती है। जादुई गुलाब के घर में इतने ढेर सारे पैसे थे, उस पैसे से करिश्मा एक बहुत बड़ा अनाथालय बनवाती है। फिर करिश्मा से जिन औरतों के कपड़े जल गए थे, करिश्मा उनके घर पर जाकर उन्हें ढेर सारा पैसा वापस कर देती है। आंटी ये लो अपने पैसे, मुझे माफ करना, पैसा देने में थोड़ा देर हो गया है, इसलिए मैं आप लोगों के पैसे थोड़ा ज्यादा दी हूँ। अरे तुमने तो मुझे दस हजार रूपए दिया है, लेकिन मेरे लहंगे तो सिर्फ आठ ही हजार का था। कोई बात नहीं आंटी, आप इतने पैसे रख लो। फिर एक दिन जब तारा घूमते हुए जा रही थी, तभी उसे वही मकान मालकिन दिखाई देती है जो करिश्मा को धक्के मारकर अपने घर से बाहर निकाल दी थी। अरे क्या हुआ आंटी, आप यहाँ पर क्यों हैं? आप सड़क पर भीख मांग रही हैं? करिश्मा बेटी तुम मुझे माफ कर दो, जैसे ही मैं तुम्हें अपने घर से बाहर निकाल दी, कुछ दिनों के बाद मेरे घर में आग लग गई, जिससे तुम्हारे अंकल उस आग की चपेट में आ गए और उनका इलाज करवाने के लिए सारा पैसा चला गया है। अब भीख मांगने के सिवा मेरे पास कुछ भी नहीं बचा है। भीख मांगकर अपना गुजारा न करूं तो अब मैं क्या करूं? मेरे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है। आंटी जी कोई बात नहीं, अब से आप मेरे साथ ही मेरे घर पर रहोगी। इतना बोलकर करिश्मा मकान मालकिन को अपने घर के पास लेकर जाती है। इतने सुंदर गुलाब के घर को देखकर मकान मालकिन हैरान हो जाती है और वो करिश्मा से बोलती है, अरे बेटी करिश्मा, तुमने ये नया घर कब बनवा लिया? आंटी जी ये सब तो भगवान की कृपा है, भगवान ने ही मुझे इतना सुंदर घर दिया है। लेकिन आप चिंता मत करिए, आज से आप भी मेरे साथ इसी घर में रहेंगी, आज से आपका ये घर है। ये सब बातें सुनकर सरिता को अपने ऊपर बहुत शर्म महसूस होता है। बेटी तुम कितनी अच्छी हो, तुम मेरे इतने बुरे दिन में तुम मेरा साथ दे रही हो। नहीं आंटी जी, हमें तो एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। फिर उस दिन से करिश्मा और सरिता खुशी खुशी जादुई गुलाब के घर में अपना जीवन बिताने लगती हैं। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी के मुश्किल हालात में उसका साथ देना चाहिए और उसकी मदद करनी चाहिए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसे जरूर लाइक करें और इस चैनल Hindi Tales Guruji को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिए। मोहनपुर नाम के गांव में एक पल्लवी नाम की लड़की रहा करती थी। पल्लवी बहुत ही गरीब थी और साथ ही साथ वो बहुत ईमानदार और होशियार लड़की थी। पल्लवी अपने घर में अपनी माँ के साथ रहा करती थी।
कुछ साल पहले ही उसके पिता का एक्सीडेंट में मृत्यु हो चुका था। पल्लवी की माँ कौशल्या सिलाई करके अपने घर का गुजारा किया करती थी। पल्लवी अपनी माँ की सिलाई करने में मदद किया करती थी, क्योंकि पल्लवी को भी कपड़ा सिलने आता था। कौशल्या बहुत ही अच्छे अच्छे लहंगे सिला करती थी और साथ ही साथ वो बहुत ही अच्छे कपड़े सिला करती थी, जिससे सभी लोग उसके पास ही कपड़ा सिलवाने आया करते थे। फिर एक दिन पल्लवी अपनी माँ के पास जाकर अपनी माँ से बोलती है, माँ मुझे एक बहुत ही अच्छा उपाय आया है। अरे बेटा कैसा उपाय? हाँ माँ, आप कपड़े सिलती हो तो आपको बहुत कम पैसे मिलते हैं, इसलिए मैं सोच रही थी कि क्यों ना हम लोग कपड़ों का दुकान खोल दें। आप कपड़े सिलेंगी और मैं दुकान में जाकर कपड़े बेचूंगी, जिससे हम लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होगा। हाँ बेटा, तुम ये बात तो सही कहती हो, हम लोगों को ऐसा ही करना चाहिए। फिर अगले ही दिन से कौशल्या कपड़ा सिला करती थी और पल्लवी उसे ले जाकर बाजार में बेचा करती थी। पल्लवी अपनी दुकान में बहुत ही अच्छा अच्छा ड्रेस और लहंगा बेचा करती थी, जिससे उसके यहाँ बहुत लोग कपड़ा खरीदने के लिए आया करते थे। फिर एक दिन पल्लवी घर आकर अपनी माँ से बोलती है, माँ आपको पता है हम लोगों का कपड़ा इतना अच्छा होता है कि बहुत ही जल्द पूरा कपड़ा बिक जाता है। अच्छा, ये तो बहुत ही खुशी की बात है। माँ मैं ये सोच रही थी कि आप मुझे कल से और कपड़ा दे देना। ठीक है बेटा, कल मैं थोड़ा और मेहनत करके तुम्हें ढेर सारे कपड़े दे दूंगी। फिर अगले दिन से पल्लवी अपनी दुकान में ढेर सारा कपड़ा लेकर बेच रही थी, लेकिन उसके कपड़े इतने सुंदर थे कि जल्द ही पूरे कपड़े बिक जाते हैं। अरे आज तो मुझे ढेर सारा पैसा मिला है और मेरे कपड़े भी बहुत जल्द पूरे बिक चुके हैं। अब धीरे धीरे पल्लवी और उसकी माँ अमीर होने लगी थी। अब धीरे धीरे उन लोगों के घर में सब चीज आने लगा था, गरीबी का नामो निशान मिट चुका था। फिर एक दिन जब पल्लवी अपनी दुकान में कपड़ा बेच रही थी, तभी वहाँ पर एक बहुत ही अमीर औरत आती है। लड़की, तुम्हारा ही नाम है क्या पल्लवी? हाँ, मेरा ही नाम है पल्लवी, लेकिन आप क्यों पूछ रही हैं? पल्लवी, मुझे तुम्हारे लहंगे बहुत ही पसंद आए हैं, इसलिए मैं तुमसे ये कहने के लिए आई थी कि तुम मुझे एक सप्ताह के अंदर सौ लहंगे बनाकर दे दो। शहर में मेरा कपड़ों का बहुत बड़ा दुकान है, इसलिए मैं वहाँ पर तुम्हारे लहंगे ले जाकर अपने नौकरों से बेचवा सकती हूँ, जिससे और भी मुझे ज्यादा पैसा मिलेगा। तो क्या तुम मुझे एक सप्ताह के अंदर सौ लहंगे बनाकर दे सकती हो? ठीक है, मैं मेहनत करके आपके लिए एक सप्ताह में सौ लहंगा बनाकर जरूर दे सकती हूँ। तो ठीक है, मैं एक सप्ताह के अंदर तुम्हारे पास लहंगे लेने के लिए आऊंगी। अगर मुझे तुम्हारे लहंगे अच्छे लगे तो मैं तुम्हारे यहाँ से ही लहंगे खरीदा करूंगी, लेकिन ध्यान रहे कि तुम लहंगा अच्छे से सिलना। आप चिंता मत करिए, मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे लहंगे सिलूंगी, वो लहंगे आपको बहुत पसंद आएंगे। ऐसा बोलकर वो औरत वहाँ से चली जाती है, लेकिन पास में खड़ी कविता उसकी सारी बातें सुन लेती है।
ये सुनने के बाद कविता को जलन होने लगती है। अरे ये पल्लवी और इसकी माँ इतनी जल्द इतनी अमीर हो गई है और इसे सौ लहंगे बनाने के लिए आया है। सौ लहंगे बनाने के बाद तो वो औरत पल्लवी को ढेर सारे पैसे देगी, जिससे पल्लवी और भी अमीर हो जाएगी। लेकिन मेरे रहते हुए ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। मुझे कैसे भी करके इसे रोकना ही होगा, नहीं तो पल्लवी बहुत अमीर हो जाएगी। इसके लिए मुझे चाहे जो भी करना हो, लेकिन मैं पल्लवी को इतनी जल्द इतनी अमीर नहीं होने दूंगी। ऐसा सोचकर कविता अपने दिमाग में एक अच्छा सा प्लान बना लेती है। वहीं दूसरी तरफ पल्लवी अपने घर जाकर अपनी माँ से बोलती है, माँ आपको पता है, एक बहुत ही अमीर औरत मुझे एक सप्ताह में सौ लहंगे का ऑर्डर दी है। माँ मैं कल से अब दुकान पर कपड़े बेचने के लिए नहीं जाऊंगी और मैं भी आपके साथ मिलकर लहंगे सिलवाने में मदद करूंगी। हाँ बेटा, तू सही कहती है, सौ लहंगे बनाने के बाद तो हम लोगों को ढेर सारे पैसे मिलेंगे। फिर अगले ही दिन से पल्लवी और उसकी माँ लहंगा सिलने लगती हैं। एक सप्ताह कड़ी मेहनत करने के बाद वे दोनों सौ लहंगे बनाकर तैयार कर देती हैं। तब पल्लवी बोलती है, माँ इतनी मेहनत के बाद हम लोगों ने सौ लहंगे बनाकर तैयार कर लिए हैं, बस कल का इंतजार है। कल हम लोगों को तो ढेर सारे पैसे भी मिलेंगे। हाँ बेटा, इतनी सिलाई करने के बाद मैं तो थक गई हूँ, चलो अब हम दोनों सो जाते हैं, अब कल सुबह देखा जाएगा। फिर जैसे ही पल्लवी और उसकी माँ कौशल्या सो जाती हैं, इधर कविता उनके सारे लहंगों में आग लगा देती है। अब मैं भी देखती हूँ कि ये लोग कैसे इतनी जल्द अमीर होती हैं। फिर अगले दिन सुबह होने पर जैसे ही पल्लवी और उसकी माँ अपने जले हुए लहंगे को देखती हैं तो वे दोनों बहुत ही उदास हो जाती हैं। नहीं माँ, ये हम लोगों के लहंगे कैसे जल गए, अब हम लोग क्या करेंगे? शाम को तो वो औरत भी हमसे लहंगे लेने के लिए आएगी। माँ, एक सप्ताह मेहनत करने के बाद हम लोगों ने सौ लहंगे बनाए थे, वो भी किसी ने जला दिए। अब हम लोग क्या करेंगे और उस औरत को लहंगे कैसे देंगे? बेटा पल्लवी, मैं भी अब क्या करूं, मैं भी नहीं जानती कि लहंगे किसने जलाए हैं। पल्लवी उदास होकर अपनी दुकान की तरफ चल देती है। पल्लवी जब उदास होकर अपनी दुकान की तरफ जा रही थी तभी रास्ते में उसे एक बूढ़ी दादी दिखाई देती हैं। रुको बेटी, क्या तुम मेरे इन लकड़ियों के गट्ठर को मेरे घर तक पहुंचा सकती हो? मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है, मैं इन लकड़ियों को उठा भी नहीं पा रही हूँ। ठीक है दादी, मैं आपके लकड़ियों के गट्ठर को आपके घर तक जरूर पहुँचा सकती हूँ। फिर पल्लवी लकड़ियों के गट्ठर को उठाकर बूढ़ी दादी के घर की तरफ चल देती है। घर पहुँचने पर बूढ़ी दादी पल्लवी से बोलती है, बेटी क्या हुआ, तुम बहुत उदास दिखाई दे रही हो। अपने लहंगे के जल जाने के बारे में बूढ़ी दादी को बताती है। बेटी, तुम एक बहुत ही अच्छी लड़की हो और तुम बहुत मेहनती भी हो, इसलिए मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ। बेटी, तुम यही रास्ता पकड़ के आगे चली जाओ, तुम्हें एक जादुई झरना दिखाई देगा। तुम एक बहुत ही अच्छी लड़की हो, इसलिए वो जादुई झरना तुम्हें जरूर दिखाई देगा। तुम उस जादुई झरने से जो भी चीज मांगोगी वो तुम्हें मिल जाएगा। वो जादुई झरना हर किसी को दिखाई नहीं देता है। जो अच्छे लोग होते हैं और उन्हें जिनकी जरूरत होती है, बस सिर्फ उसी को ही दिखाई देता है। मुझे पूरा विश्वास है कि वो जादुई झरना तुम्हें जरूर दिखाई देगा। पल्लवी को दादी के बताए हुए रास्ते पर चलने के बाद पल्लवी आखिर जादुई झरने के पास पहुंच जाती है। वहाँ पर देखती है कि ढेर सारे लहंगे बहकर नीचे आ रहे हैं। ये सब देखकर पल्लवी बहुत खुश हो जाती है और जादुई झरने से बोलती है, जादुई झरना, मैं बहुत मुसीबत में हूँ, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? मुझे जादुई लहंगे की बहुत जरूरत है।
लड़की, क्या तुम मुझे देख सकती हो? इसका मतलब तुम बहुत ही सच्ची और अच्छी लड़की हो। मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। मैं तुम्हें एक जादुई लहंगा दूंगा। तुम उस लहंगे से चाहे जितना भी लहंगा मांग सकती हो और वो जादुई लहंगा तुम्हारा हमेशा मदद करेगा।
जादुई झरना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इतना बोलकर पल्लवी एक जादुई लहंगे लेकर अपने घर चली आती है। फिर पल्लवी जादुई लहंगे से सौ लहंगा मांगकर उस अमीर औरत को दे देती है। इतने सुंदर लहंगे को देखकर वो अमीर औरत बहुत ही खुश होती है और पल्लवी को ढेर सारे पैसे देते हुए बोलती है, पल्लवी, मुझे तुम्हारे लहंगे बहुत ही अच्छे लगे हैं, इसलिए अब मैं हमेशा तुम्हारे यहाँ से ही लहंगे खरीदा करूंगी। अब पल्लवी जादुई लहंगे से ढेर सारे लहंगे मांगकर बेचा करती थी। अब पल्लवी और उसकी माँ जादुई लहंगे की वजह से खुशहाल जीवन बिताने लगती हैं। और जहाँ तक बात है कविता का, कविता पल्लवी को बार बार गरीब बनाने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी मेहनत और अच्छाइयों को देखकर वो भी हार मान लेती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त करने के लिए मेहनत करना पड़ता है, तभी हम अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर पाते हैं। आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसे जरूर लाइक करें और ऐसे ही नई कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल Hindi Tales Guruji को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी।